हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का स्वागत है मेरी चैनल Healthy Life में। दोस्तों, हमारे रोज़मर्रा के जीवन में फिटकरी बहुत उपयोगी है। इसका इस्तेमाल से स्किन से लेकर गंभीर या हल्की चोटों तक बहुत सी स्वास्थ्य समस्याओं को दूर किया जा सकता है। इसलिए हर घर में फिटकरी ज़रूर होना चाहिए। फिटकरी के माध्यम से पानी की अशुद्धियों को फिल्टर कर उसे साफ़ किया जाता है। हालांकि इसका यही मात्र एक उपयोग नहीं है, क्योंकि इसका उपयोग कई सौंदर्य और स्वास्थ्य कार्यों के लिए भी किया जाता है। यह मांसपेशीय ऐंठन को दूर करने के लिए, मुहासों से निपटने के लिए और कई स्वास्थ्य लाभ के लिए उपयोग में लिया जाता है। फिटकरी से बहते हुए खून को भी रोका जा सकता है। अधिकांश लोग इसे ही फिटकरी का सबसे बड़ा फायदा मानते हैं। फिटकरी के लाभदायक गुण यहीं तक सीमित नहीं हैं, इसके और भी कई हैरान कर देने वाले फ़ायदे हैं। तो दोस्तों, आज के ये वीडियो में हम फिटकरी के फ़ायदों के बारे में चर्चा करेंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले दोस्तों, अगर आप ये चैनल पर नए हैं या अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपा करके इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बाजू में दिए गए बेल आइकन यानी कि घंटी के बटन को दबा दीजिए, जिससे आने वाले मेरे सभी वीडियोस की आपको इंस्टेंट नोटिफिकेशन मिलेगी। दोस्तों, सब्सक्राइब करना बिल्कुल फ्री है और जो दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब किया है उनको बहुत बहुत धन्यवाद। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं फिटकरी के फ़ायदों के साथ। दोस्तों, हम ये वीडियो में कोरोना से लड़ने के लिए कैसे फिटक फिटकरी का इस्तेमाल कर सकते हैं उसके बारे में भी चर्चा करेंगे, तो ये वीडियो आप अवश्य देखें। चलिए दोस्तों, आगे बढ़ते हैं। <clears throat> नंबर वन, मुंह के छालों से राहत के लिए। यदि आप दर्दनाक मुंह के छालों से पीड़ित हैं तो आप फिटकरी के साथ कोशिश कर सकते हैं। फिटकरी में जीवाणुरोधी गुण होते हैं। इसमें मौजूद नमक बैक्टीरिया की वजह से संक्रमण का सामना करता है और इस प्रकार यह जल्दी ठीक होने में सहायता करता है। नंबर टू, माउथ वॉश के लिए। दोस्तों, सांसों में बदबू के मुख्य कारणों में से एक है बैक्टीरिया का संग्रह, जो बदले में विषाक्त पदार्थों और एसिड का उत्पादन करते हैं। फिटकरी माउथ वॉश के साथ कुल्ला करना बैक्टीरिया विकास को रोकता है और जीवाणु को धोता है। फिटकरी माउथ वॉश बनाने के लिए एक गिलास पानी उबालें और नमक की एक चुटकी मिलाएं। इसे ठीक से मिलाएं ताकि नमक पूरी तरह घुल सके। अब कुछ फिटकरी पाउडर डालें और उसे मिक्स करें। इस मिश्रण को ठंडा होने पर छान लें और कुल्ला करें। ध्यान रहे कि आप इसे निगले नहीं और खासकर यदि आप कच्चे पाउडर का उपयोग कर रहे हैं तो इसे बिल्कुल ना निगले। नंबर थ्री, जू मारने के लिए सहायक। दोस्तों, फिटकरी पाउडर जू और उसके अंडों को मारने में सहायक है। इसके शक्तिशाली जीवाणुरोधी और कसैले गुण के कारण यह जू से निपटने के लिए पुराना उपाय माना जाता है।
फिटकरी पाउडर को पानी में मिलाएँ। अब इस मिश्रण में थोड़ा सा टी ट्री ऑयल मिलाइए। अब इस मिश्रण को अपने सिर पर लगाएँ और 10 मिनट तक इसे मसाज करें। उसके बाद ठंडे पानी से धो लें। इसके बाद अपने बालों को शैम्पू और कंडीशन करना न भूलें। नंबर फोर, मुहासों के लिए। दोस्तों, मुल्तानी माटी और अंडे के सफ़ेद भाग के साथ इसका संयोजन यानी कि फिटकरी का संयोजन मुहासे से लड़ने के लिए और इसको निशान हटाने के लिए बहुत ही प्रभावी उपाय है। फिटकरी में एंटीसेप्टिक गुण मौजूद होते हैं। एक चम्मच मुल्तानी मिट्टी, दो चम्मच अंडे का सफ़ेद भाग और एक चम्मच फिटकरी पाउडर को मिलाकर एक फेस पैक बनाए। इसे मुहासे और मुहासों के निशान पर लगाए और 15 मिनट के बाद ठंडे पानी से धो ले। Number five, after shave lotion के रूप में। दोस्तों, सेव करने के बाद इसे आफ्टर शेव लोशन के रूप में उपयोग करें। इसे सदियों से सेविंग उपचार के रूप में उपयोग किया जाता है। अल्म अपनी त्वचा की टोन में सुधार करता है और इसे नरम बनाता है। इसे सेविंग के कारण कट्स के मामले में खून बहने को रोकने के लिए भी त्वरित उपाय के रूप में इस्तेमाल किया जाता है। उपयोग करने के लिए शेव करने के बाद कुछ देर तक फिटकरी को रगड़े और कुछ मिनटों के बाद ठंडे पानी से धो ले। नंबर सेवन, एंटी एजिंग के लिए। दोस्तों, बहुत से लोग नहीं जानते कि फिटकरी पाउडर में एंटी एजिंग गुण भी होते हैं और इस प्रकार ये उम्र बढ़ने से रोकता है और आपकी त्वचा को नरम, उज्जवल और सुंदर रखता है। फिटकरी का एक टुकड़ा ले और इसे गर्म पानी में गीला करें। अब उसे अपने चेहरे पर कुछ देर के लिए रगड़े। यह आपकी त्वचा को एक सप्ताह के समय के भीतर कस देगा। अब अपना चेहरा ठंडे पानी से धो ले और अच्छी गुणवत्ता वाली मॉइस्चराइजर क्रीम का उपयोग करें। नंबर एट, डिओड्रेंट के रूप में उपयोगी। यदि आप शरीर की गंध के बारे में चिंतित हैं तो फिटकरी का उपयोग करें। इससे आपको बैक्टीरिया से लड़ने में मदद मिलेगी और आपके शरीर की गंध दूर हो जाएगी। नंबर नाइन, मांसपेशियों की ऐंठन को दूर करें। दोस्तों, फिटकरी को जब हल्दी के साथ संयोजन में उपयोग किया जाता है तो यह मांसपेशियों की ऐंठन को दूर करने के लिए एकदम सही प्राकृतिक उपचार के रूप में कार्य करता है। फिटकरी और हल्दी के रक्त को पतला करने वाले एंटीसेप्टिक गुण अच्छे तरीके से मदद करते हैं। एक मोटी पेस्ट बनाने के लिए एक चुटकी हल्दी और पानी के साथ सतह पर फिटकरी का एक टुकड़ा रगड़े, इसे मांसपेशियों की ऐंठन पर लगाए और स्वाभाविक रूप से शुष्क होने तक छोड़ दे। दर्द और सूजन से छुटकारा पाने के लिए दो से तीन दिनों तक इसे दिन में दो बार दोहराए। नंबर नाइन, खांसी से छुटकारा पाने के लिए। दोस्तों, अगर आपको खांसी आ रही है तो आधा ग्राम फिटकरी को शहद के साथ चाटे, दो तीन दिन में आपकी खांसी दूर हो जाएगी। इसके अलावा फिटकरी को गर्म तवे पर फुलाकर महीन भागों में पीस लीजिए। इसकी एक चुटकी मात्रा में गर्म पानी के साथ ले, इससे सर्दी जुकाम दूर हो जाता है। और दोस्तों, यही चुटकुला हम कोरोना के दर्दी के लिए भी उपयोग में ले सकते हैं। नंबर टेन, दांतों के लिए लाभदायी। दोस्तों, अपने दांतों को मजबूत सफ़ेद बनाने के लिए और साथ ही दांतों और मसूड़ों को और साथ ही दांतों और मसूड़ों से खून को रोकने के लिए एक पाउडर बनाएं। 20 ग्राम फिटकरी पाउडर और 10 ग्राम सेंधा नमक को मिलाकर ये पाउडर बनता है। इस पाउडर से अपने दांतों और मसूड़ों को हर दिन मालिश करें। नंबर इलेवन, नक्सीर में लाभकारी। गाय के दूध में थोड़ी सी फिटकरी घोल ले, इसकी इसकी दो तीन बूंदें अपनी नाक में डालें, जिससे आपकी नाक से खून बहना बंद हो जाएगा और नक्सीर में आपको फ़ायदा होगा। नंबर ट्वेल्व, फीवर के लिए लाभदायी। दोस्तों, एक चुटकी फिटकरी को सौंठ में मिला के बतासे के साथ खाए, इससे आपको बुखार खत्म हो जाएगा। तो दोस्तों, आशा रखता हूँ कि ये वीडियो देखने के बाद आपको फिटकरी के फ़ायदों के बारे में उपयोगी जानकारी हासिल हुई होगी। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों और परिवारजनों के साथ इसे शेयर कीजिए। अगर आप अन्य कोई विषय के ऊपर वीडियो देखना चाहते हैं तो मुझे कमेंट में लिखें, मैं वो विषय के ऊपर वीडियो बनाने की अवश्य कोशिश करूँगा। Thank you.